तो सभी बच्चों को गुडीवनिंग ठीक है सबको गुडीवनिग कमले शंकित विकास शुभम पृति रेखा सभी लोगों को गुडीवनिग चलिए आज हमारा जो सेशन है यह आखरी सेशन है आज का और आज दो ही सेशन हो पाया थोड़ा किताबे पढ़ने और फिल्में जी आई है यॉह इसे एजां करदी यह दो नहीं आज का दिन निकल गया है तो इक छोटा सा एक मकसद होता है हर्यक्ति का और हमेशां को आदमी काया है ओई तो को टेकर िपता है तो इसकारण से कंपास सब्सक्राइब करहें तो अपको पता नी चालता कि कैसे महिनत करें ज जो आपको और हमको मिली है, good opportunity कहने का मतलब है कि अगर आप माल लीजे कोई भी काम करते हैं, जिंदगी में कोई भी काम करते हैं, तो आपको क्या preparation को उतना time नहीं मिलता है, तो एक तरह से दुनिया रुक गई है, और आपको क्या तयारी का मौका मिल गई, यानि आप ऐसे ने दिख रहा है, और आप चाहे तो prepare कर सकते हैं, तो अभी अगर सोच करके देखे, तो यह जो lockdown हुआ है, तो जब यह lockdown खत्म होगा, तो बीच का जो यह gap है, यह gap count नहीं होगा, gap count नहीं होने का मतलब है, पापा की परी, good evening, ठीक है, यह तो fake account है, बट इस्टेल, good evening, कई ब दस दिन बाद, हफ़ते भर बाद या महीने भर बाद, तो जिन्दगी वहीं से चलनी शुरू होगी, तो माल लिजे कि हमारी लिए 25 मार्च को दुनिया रुकी, और 24 मार्च को संतोष कुमार सिंह जैसा व्यक्ती था, अगर माल लिजे 15 अप्रेल को संतोष कुमार सिंह जब बाहर निकल रहा है, अगर वो व्यक्ति थोड़ा improved है, तो दुनिया वहीं से चल रहे हैं, लेकिन अब हम दुनिया को जहलने में, दुनिया का सामना करने में क्या है, जादे समर्थ हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, आप regular अपना ख्याल रख सकते हैं, अपने बालों का, अपने एक महीने बाद जब आप घर से बाहर निकलिएगा, तो आप एक जादे सुन्दर व्यक्ति की रूप में सामने आ सकते हैं। आप रोज एक्सरसाइज कर सकते हैं, क्योगा कर सकते हैं, और एक महीने बाद जब आप बाहर जाएं, सरकार loan की repayment तीन महीने बाद से लेगी examinations को भी उतने बाद से शुरू किया जाएगा लेकिन अब आप दुनिया का सामना करने के लिए बहतर रूप से समर्थ हैं क्योंकि इस एक महीने में दुनिया रुकी हुई थी लेकिन आपने अपने आपको इंप्रूफ करने में कोई कमी नहीं रखी जैसे हम हैं घर पे तो अभी क्या है कि I am worshiping daily हम रोज पूझा करते हैं पहले कभी कबार करते थे लेकिन लोगों को हमेशा इसकी सलाह तो जरूर देते थे बट आज अभी क्या है कि बिना ना है कभी भोजन नहीं करते हैं श्री रामचेत्र मानस का रोज पार्ट करते हैं एक्सरसाइज करते हैं पढ़ाई पे थोड़ा फोकस कर रहा है पढ़ाई पूतना नहीं हो पारा है क्योंकि आपको पढ़ाना भी हमारा काम है और हमारे पास पढ़ने के लिए अतना बरा मोटिवेशन नहीं है पर आइक्सरसाइज डेली हम पूजा करते हैं तो और अपना भी खयाल रखते हैं ग्रूम करके रखते हैं खुद को तो इसी तरह से क्याना कि आप भी खुद को बहतर बनाईए ताकि एक महीने बाद जब आप ये सब कुछ ओपन हो तो आप एक बहतर व्यक्ति की रूप में जाए जो व्यक्ति घर में बंद हुआ था और जो व्यक्ति घर से बाहर निकले दोनों में फर्क होना चाहिए आप दुनिया का सामना करने के लिए के लिए बहतर धंग से तयार होने चाहिए तो इस इस अल्ली मोटिवेशन देट आई किन गिव यो कि आपको ये बहुत बर्या उपरचुनिटी मिली है कि सब कुछ स्थेर है और आप बहतर हो सकते हैं ठीक है तो कल हम आपको अलग से लाइव आ करके अपनी सूरत दिखा करके आपको बैंकिंगा और इस ऐसे दोनों को बच्चों को अलग से गाइड करके हम बताएंगे कि आप सभी किस तरह से अभी भी प्रेपरेशन करकरके जो अभी समय मिला है उस समय का और बहतर रुपयोग कर सकते हैं इतने दिन तो इंग्लिश मैंने आपको पढ़ाई ही है बाकी विश्यों के लिए भी क्योंकि हमने खुद कम समय में तयारी करके जो भी जौब की है की है तो लेट्स होब कि कल का जो सेशन होगा काफी प्रोडक्टिव होगा और जो रेगुलर होता है एडिटोरियल रीडिंग हो तो होगा यह ठीक है इस बीच बहुत सारे बच्चों के प्रनाम का हम जवाब नहीं दे पाए आज हनमान जनमुत्सभ है तो उसकी भी आप सभी को शुब कामना है बढ़ाईया और सभी को गुड इवनिग तो शुरू करते हैं अब रेगुलर सेशन तो आप इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा कि अभी से भी समय नहीं बीता है अभी भी हफते दस रोज का समय है और अगर माल लीजिए हमारा बैड लग रहता है और यहां लॉकडाउन थोड़ा एक्स्टेंड होता है तो भी क्या है आपको इस समय का सदुपयोग करना है सब कुछ रुका हुआ है लेकिन आप खुद को बहतर बना सकते हैं ठीक है तो बस इतना प्रॉमिस कीजिए कि आज के बाद जिस दिन भी घर खुलेगा जिस दिन भी हम लोग बाहर आएंगे उस दिन एक बहतर सत्य में एक बहतर प्रभाकर, एक बहतर अमित एक बहतर स्विटी, एक बहतर संजय, एक बहतर दीप माला, एक बहतर प्रिंस, एक बहतर रंजन, एक बहतर विकास, एक बहतर कमलेश, एक बहतर अंकित, एक बहतर शुभम, एक बहतर रेखा, एक बहतर प्रिती, और एक बहतर संतोष कुमार सिंग रोट पे निगलेगा, आज हमारी जो भी सितिय इससे बहतर होनी चाहिए, ठीक है, then only हम कह सकते है कि हमारे पास समय का अभाव नहीं, बलकि मोटिवेशन का अभाव था, ठीक है, तो अब हमें मोटिवेशन मिला है, समय मिला है, तो अब हमें यह काम कर लेना है, ठीक है, तो चली, class शुरू करते है, life session का कल हम time आपको बता देंगे, सुबह में पहले 10 बजे तो कल editorial हम ही रहेंगे आपको, ठीक है, कल उसका भी आपको timing हम कर दो घंटा पहले बता देंगे, prior to that, नहीं, मोटिवेशन नहीं है बचा, यह simple चीज है, जो हम अपने बारे में सोचते हैं, यह हम आपको बता रहे हैं, this is a thought, जो हम खुद को देते हैं, ठीक है, एकदम जब बाहर नि हात्मिक व्यक्ति हम है, ठीक है, सभी को good evening, चलिए, अब class शुरू करते हैं, and it wasn't only authors who wrote with an elegant hand, तो end आपका conjunction है, अपने handwriting पे भी थोड़ा focus कीजेगा, इसलिए focus कीजेगा, क्योंकि descriptive अभी भी SSE वालों का हाथ से होता है, जो बचे banking की तयारी करते हो, थोड़ा typing पे हाथ साफ कर ले, क्योंकि आपके बीच में आपका मित्र है, जो ये class कर रहा है, वो, आई-वी-पी-पी-उ में descriptive पूरा लिख नहीं पाया था, क्योंकि उसे typing नहीं आती थी, ठीक है, तो let's see to that, चलिए, तो हम लोग शुरू करते हैं, and आपका यहां पर conjunction है भालक, conjunction का प्रियोग हम लोग क्या करते हैं, दो terms को जोड़ने के लिए कर सकते हैं, दो टुकरों को जोड़ने के लिए कर सकते हैं, इट आपका introductory pronoun है, तो introductory pronoun कहने का मतलब होता है, कि जिस noun की बात हो रही है, वो noun बाद में आएगा, और इट पहले आएगा, जैसे हम लोग बोलते हैं, इट इस अ ब्यूटिफुल डे, इट इस अ ब्यूटिफुल डे, यहां पर देखिएगा, इट किसके लिए आ रहा है आपका, दे के लिए रहा है, और दे बाद में आएगा, तो इट यहां पर introductory pronoun है, ना की personal pronoun, ठीक है, चलिए आगे देखा जाए, तो यहां पर इट आपका pronoun है, कैसा pronoun है है हमने बता दिया, वाज आपका बी भर्ब है, लेकिन यहां में भर्ब के रूप में यूजर वाज यहां पर आपका auxiliary नहीं है, सब को good evening बच्चा, सभी बच्चों को good evening, और only आप देखान दीजेगा, किसी भी शब्द को जो एक सधिक पार्ट सो स्पीच है, ठीक है, जो अब देख सधिक पार्ट सो स्पीच हो सकता है, उस पर धिहान देंगे, तो only आपका adjective, adverb, conjunction तीनों होता है, तो आप यहां पर धिहान दीजेगा, यह आपका noun है author, तो यहां adjective होने की संभावना जादे है, only क्या है आपका adjective, adverb, conjunction है, तो जब तक हम पढ़ा रहे हैं, उसी बीच में, कोई ऐसा नलाइक बच्चा है हमारा, जिसके पास dictionary नहीं है mobile में, English to English, comment करेगा, कोई comment नहीं करेगा, हम जानते है, nobody will conquer, nobody will accept कि वो नलाइक है, तो कोई ऐसा समझदार बच्चा है, जिसके पास है, वो comment करें, ठीक है, तो तक हम इधर बता रहे हैं, तो only यहाद ही आपका adjective है, चुकि authors noun के लिए आया है, who relative pronoun है, जिसका antecedent हो गया, यहाँ पे आपका authors, wrote आपका verb का दूसरा रूप है, with, अब यहाँ पे दिखिएगा, right with है, with आपका preposition है, preposition के बाद article, article के बाद adjective, और adjective के बाद noun, तो I hope सब कोई parsing करता होगा, अचा कोई नाला है, कि कल से अगर आप में से सभी बच्चे, जो parsing करते हैं, उसका screenshot टेलिग्राम पे डाल दिया करें, तो आप में से कितने लोग कर पाएंगे, ठीक है, अगर हम आप से कहें, कि जो आप parsing करते हैं, हमारे कहने पे, वो कितने लोग आप में से डाल पाएंगे, टेलिग्राम वाले ग्रुप पे, तो अच्छा रहेगा, कल से अगर आप डाल देंगे, इससे कहना कि आपको भी एक motivation मिलेगा, कि चलो, मतलब इतने लोगों में से सिर्फ हम नहीं किया है, ठीक है, चलिए, आगे देखेंगे most, तो आप यहाँ पे धियान दीजिएगा, कि इधर बहुत स possibility है, कि adjective के साथ off आता है, और off के साथ noun आता है, ठीक है, adjective पे बाद off, और off के बाद क्या आता है, noun आता है, या फिर pronoun, और क्यूंकि off आपका preposition है, तो noun या pronoun जो भी होगा, वह objective case में होगा, ठीक है, जासे one of them, one आपका adjective भी use होता है, most of them, तो यहाँ पे भी them क्या है, objective है, त objective के बाद off, off के बाद them, यानि objective case आप use करें, adjective के बाद, plus off, plus objective case, जिसमें noun या pronoun आता है, तो या धिहान रखिएगा, अचा नई, इंटरनेट का कभी-कभी issue होता है, बच्चा, बट कोई दिकत नहीं है, आप यह कर सकते हैं, कि अगर live में miss हो जाता है, तो YouTube डाउनलोड करने की सुविधा देता है, और आप हमारा वीडियो हमेशा 360P में देखे या डाउनलोड कीजिए, क्योंकि हमारा जो, मतलब, laptop है, उसकी quality ठीक है, तो आप अगर 360P में भी देखिएगा, तो आपको दिकत नहीं होगी, ठीक है, तो जिनको भी इंटरनेट का issue आता हो, 360P में इकतनी होगी, और visibility एकदम clear रहेगी, ठीक है, तो I hope कल से screenshot आप डालिएगा टेलिग्राम पर, ठीक है, चलो, तो आगे आप करते हैं, यह समझा दिया हमने, यहाँ पर देखेगा, most of our parents, तो most है, उसके बाद आपका adjective के बाद कहाँ पुला था न हमने, कि noun आएगा, तो noun आपका है, parents, और इसके लिए आया है, positive adjective are, हम भी net का issue कभी-कभी face करते हैं, but still manage करना पड़ता है, कई बार आपकी class जो आगे पीछे होती नो, net के issue के कारण भी होती है, but उतना manage करना परेगा, और अभी कहा है कि हमारे पास तो समय ही समय है, ठीक न, and आपका conjunction है, और कल जो हमारे बताने का तभी फायदा है, या हम तभी बताएंगे, जब आप उसको follow कीजएगा, और आप मतलब हमारा अंकल आपको अपनी life story भी थोरी बताएंगे, ताकि आपको लगे कि नहीं, it's possible, कम समय में, कम resources के साथ भी आदमी पढ़ सकता है, हमारी पढ़ाही में मतलब हमारे parents के बाद हमारे चोटे भाई का है, मतलब आदमी अपने चोटों को motivate करता है, बट कई बर क्या होता है, चोटे आपको जादे motivate करते हैं, तो हमारी परहाई में हमारे माता पिता के बाद सबसे अधिक अगर किसी का योगदान तो हमारे चोटे भाई का है, I will share these things with और थोड़ा copy लेकर के रखेगा, so I can share a schedule with you, कि आप कैसे कम समय में तयारी कर सकते हैं, 50 days किसी भी exam के लिए more than sufficient है, मतलब 0 से अगर अब शुरू करते हैं, चले, आगे बताते हैं बचा, and grandparents, तो दो noun को जोड़ने के लिए आपने conjunction and का प्रयोग किया है, पहला आपका हो गया parents, दूसरा हो गया, आपका grandparents, had आपका यहाँ पर देखेगा, main verb की तरह use हुआ है, थोड़ा column ठिक ले लेते हैं, ताकि आपको दिखे, तो यहाँ क्या है, आपका main verb है, तो main verb है, अगर आप has या have को, या had को, main verb की तरह use कीजिएगा, न, good evening सुमित, तो उसके साथ हमेशा क् noun आना चाहिए, क्योंकि आपकों समझा देते हैं, एक तो distinction याद रखेगा, auxiliary verb और main verb के बीच में, कि दुनिया में तीन ही auxiliary हैं, आपके, और इन तीनों का आप main verb की तरह use कर सकते हैं, be, do, or have, यहाँ तीनों auxiliary हैं, जिनको आप main verb की तरह use कर सकते हैं, यह हम half की बात कर रहे है चली, तो नहीं महमत भी छोटे भाई की फोन से ही पढ़ पाते हैं, हम भी अपनी छोटे भाई की दिलाएवे computer पर हमने भी अपनी पढ़ाई की थी, he got a job earlier in his life, इसलिए, हागल प्रभाकर बताएंगे math के लिए बचा, maths का तुम लोग से topic भी feedback ले करके, banking वाला maths कुछ पढ सभी students, सभी नौकरी पेशा, सभी businessmen लोगों को, हमारे पिताजी ठेकेदार हैं, ठीक है, मतलब building construction में उनका है, उनका तो समय नहीं कट रहा है, मतलब सुबह शाम बस बोजानी दो चीजे हैं, जो इंको interest करती, engage करती, हम लोग तो फिर भी busy हम पढ़ाने मापढने में, हमार गुड इवनिंग शुबहम, तो इसके साथ हमेशा क्या आएगा, ना उना आएगा, तो यह में भर्ब होगा, और अगर यह auxiliary भर्ब रहेगा, तो इसके साथ आप भर्ब के तीसरे रूप का प्रयोग कीजएगा, ठीक है, इतना धियान रिखिएगा, ऐसे हमने अधिकतर sessions मे शुबहम तबियत ठीक है बच्चा, तबियत डाउन हो जाता है ना, एक तो काम नहीं करने को उतना, आपको पढ़ाते हैं उसके लावा कोई activity नहीं रहती है, exercise कर रहते हैं, बट एक होता है ना कि लेट से सोना, लेट से उठना, मतला भी सोने का schedule गरबर था हमारा, तो हमने बहुत सही है हमारे देश के अगर यही स्थिति रह जाती है, तो इस बिच के हैं दवा भी मिल जा सकती है, और vaccine भी इसके आ सकती है, उसके बाद क्या है कि दवा और vaccine आने के बाद है ना, अगर यह बिमारी रहती है तब भी बाहर निकलने में कम से कम हमें यहां लगेगा, क तब खोले जब सरकार को लगे कि everything is under control तो हमारी तब यह ठीक है बस उठने का schedule और सोने का schedule गरबर था इस कारण से थोड़ा down feel कर रहे थे fever भी आपको तभी परिशान करता है तो हमें अपना schedule ठीक कर लिया है तो हम बता रहे थे कर have auxiliary भरब रहेगा तो उसके साथ भीथरी आएगा और अगर main भरब रहेगा तो उसके साथ noun आएगा तो यहां पर हमने कहा था main भरब है तो let's check it out तो head यहां पर हमने यूज किया have का ही form है तो उसके लिए परिशान नहीं होना है और जो noun इसके साथ आ रहा है वो है styles और styles noun के लिए adjective यूज कर रहे हैं हम लोग distinctive ठीक है of their own तो दो noun को जोडने के लिए आपने off का प्रयोग किया पहला noun is styles दूसरा noun आप यहां पे न यूज करके pronoun form यूज कर रहे हैं तो आप जानते हैं noun को pronoun replace करता है तो off यहां पे है और their own आप यूज कर रहे हैं there यहां पे आपका positive adjective है हमेशा धियान दीजेगा कि positive adjective और positive pronoun में फर्क होता है positive adjective के साथ क्या यूज करते हैं हमेशा हम लोग यूज करते हैं noun का प्रयोग करते हैं यह समझा दे रहे हैं आपको I have a house अगर मेरे पास एक घर है तो हम कह सकते है This is my house तो यहाँ पर जो my है वो positive adjective है इसके बाद noun आएगा या फिर हम कह सकते है This house is mine और यहाँ जो है यह positive pronoun है ठीक है तो own यहाँ पर हम लोग use कर रहे है pronoun के तोर पर और there जो है आपका positive adjective हो जाएगा तो यह pronoun है तो एक तरसे noun की category का हुआ noun की ही गुन को या क्या करेगा carry करेगा तो इतना समझ में आये होगा तो हम थोड़ा मिटा देते हैं मिटाने से किया आना कि visibility बढ़ जाएगी और कोई भी suggestion हो बीच में आडियो वीडियो राइटिंग स्टाइल को लेकर के तो बताना ठीक है क्योंकि हम भी चाहेंगे कि जब यह lockdown खत्म हो तो जब हम बाहर निकले तो I should emerge as a better teacher एक बहतर सिक्षक के रुप में बाहर निकले चलिए आगे दिखा जाए I still have my father's last letter तो यहां पर दियां दिजेगा अगर have main verb है तो वह क्या कर सकता है adverb ले सकता है अपने साथ ठीक है तो यहां पर जो still है वह आपका adverb है I आपका pronoun है subject का काम करेगा still आपका क्या हो गया adverb है जो कि have main verb के लिए आएगा और have main verb है तो इसके साथ noun होना चाहिए तो noun है आपका letter जिसके लिए adjective आ रहा है आपका last और father's क्या है आपका positive है तो दो noun को जोड़ने के लिए आपने अपस्ट्रफ स का प्रयोग क्या है यहां पर एक और point आपको समझाना चाहेंगे अगर आप दो noun को जोड़ते हैं off से तो पहले noun की बात हो रही है और अगर apostrophe s से जोड़ते हैं तो हमेशा दूसरे noun की बात होती है तो यहां पर बात हो रही है letter की क्योंकि apostrophe s से आपने जोड़ा है तो बाद वला noun उसी की बात हो रही है father की बात नहीं हो रही है तो इन्होंने कहा, writer ने father's letter, तो father आपका पहला noun हो गया, letter दूसरा noun दोनों को जोड़ने के लावन ने apostrophe s का प्रयोग किया है अच्छा एक थोड़ा बता न parsing किसका किसका थोड़ा clear हुआ है बच्छा, हमको मतलब comment में बताओ तो कि किसका किसका parsing पर थोड़ा command आया है written to me, written यहाँ पर verb का तीसरा रूप है, participle form है to, आपका preposition है और preposition के साथ जो भी noun या pronoun आएगा वो अबजेक्टिफ case में आएगा, when आपका adverb of time है, I है subject, was be verb का रूप है main verb है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा और main verb है, तो इसके साथ कोई auxiliary verb नहीं रहेगा अच्छा, सत्य हम आपने आज से शुरू किया तो कोई शुनिए बच्चा, यह किसमा वीडियो है आराम से समय निकाल करके पीछे का भी चार-पांच वीडियो आप देख लीजिएगा तो आपको idea लग जाएगा कि हम लोग कर क्या रहे है at आपका preposition है और boarding school में अगर आप चाहे तो boarding को objective के तरह use कर सकते है दीपमाला बच्चा, तुम तुम बहुत नए हो अभी, ठीक है और आप बिलकुल नए हो और इसमें आप अगर ऐसा कह रहे हो तो बहुत अच्छी बात है तुमारा कौन सा topic चल रहा था class में जैसा comment में बदाना तो बच्चा चलिए, तो boarding school को आप compound noun की तरह भी ले सकते हैं या फिर school को noun ले सकते हैं और boarding को आप objective बोल सकते हैं ठीक है आगे है, over 60 years ago तो over आपके है न, adverb के रूप में जब यूज करते हैं तो उसकी meaning होती है more than that ठीक है, यानि से थोड़ा अधिक preposition भी है, adverb भी है यहाँ पर adverb की तरह यूज करते हैं adverb का मतलब होता है से थोड़ा अधिक चलिए, पहले से better हुआ है चलो, भूमिका आपका सुधर चुका है अंकित का भी सही होता है नंदकिशूर ठीक, अमित आपका 70% ठीक है, 70% is a good number चलिए, दीपमाला तुम बताओ तुम्हारा topic कौन सा चल रहा था तो over यहाँ पर आपका adverb है और जो आपका 60 है वो number है तो numeral adjective हो गया, आप लोगों ने पढ़ा होगा गिंती बताता है यह countable noun की numeral adjective कहलाता है तो यह numeral adjective हो गया 60 और उसके लिए plural noun आगया years और अगो हो गया हमारा adverb ठीक है कल से screenshot सबको share करेगा और life compare करते चलेगा अपना इसी बहानी हो सकता है कुछ लोग नए आ हैं लिखना शूरू करें संजय आपका भी पहले से better हुआ सुधरेगा सबका सुधरेगा जो भी नए बच्चे हैं इस PDF को डाउनलोड कर लोगे वीडियो के description में PDF डाला हुआ है उसको डाउनलोड कर लोगे और अगर नहीं डाला होगा तो अभी हम पीछे जा करें वीडियो के description उसको डाल देंगे उसको डाउनलोड कर लीजे आप और उसके बाद क्या करना है न simply जो आज task हम कर रहे हैं वो करके लाना dictionary का use करके है he used used भर्ब का दूसरा रूप हो गया large beautifully formed letters तो letters आपका noun हो गया large आपका adjective हो गया एक सेकेंद formed आपका adjective हो गया और इस adjective के लिए आपने beautifully adverb का प्रयोग किया है और यह सारे adjective आ रहे है letters noun के लिए and his thoughts and आपका conjunction हो गया his हो गया आपका positive adjective तो उसके साथ noun आना चाहिए तो thoughts आपका क्या है noun है seem to have एक दो page बाग की adjective खत्म होने में सिर्फ एक topic तुम लोग पढ़े हो noun और सिर्फ एक topic noun पढ़के अगर तुम्हारा parsing improve हो रहा है तो बहुत बड़ी बात है आचा तुम लोग को तो बिलकुल ही नया बैस था तुम लोग को तो एकदम ही नया बैस था so अब कुछ किया नहीं जा सकता बच्चा इसमें तुम लोग को बिलकुल ही नया बैस था चलिए समझ में आ गया हमें चलो बच्चा अब देखा जाए seem आपका linking verb है तो seem आपका linking verb है एक दिन पढ़ा देंगी ये भी उसके साथ to आपने यूज किया है और have आपने किया यूज किया है भीवन main verb की तरह have main verb है तो noun होना चाहिए तो दो noun है यहाँ पर एक है flow दूसरा है clarity और उसके लिए adjective आया है आपका same और article आया है the as is handwriting as आप यहाँ पर देखेगा हमेशा धियान दीजेगा as और like इसमें थोड़ा क्या होता है बच्चों को doubt रहता है as में और like में तो as compare करने के लिए आप यहाँ यूज करें preposition तो उसकी handwriting जैसा तो as यहाँ पर आपका क्या है preposition है his आपका positive हो गया और handwriting आपका क्या हो गया noun हो गया भरप का 4 रुप यहाँ पर noun का काम कर रहा है ठीक है चलिए इसको मिटाते हैं और last line का बस parsing कर लेते हैं newspaper का भी जो पहला है front page का headline उसको parse करके रखना सभी बच्चों को और हम आपको अब likes, share और subscribe करने के लिए नहीं कहेंगे बहुत भिक्मंगी लगती है ठीक है और इसके लिए हम बस पढ़ाना है और जितने बच्चे पह रहे हैं उनहीं को पढ़ाना है आगे देखा जाए in his letters, in preposition his positive adjective और देखोगे न, अगर 5-6 दिन जो लगातार parsing करता है न, उसको लगए कि सब कुस तो repeat हो रहा है और ऐसा हर जगा सही है later आपका noun है बच्चा यहाँ पे he, आपका subject हो गया third person singular noun तो उसके साथ भर्प का पांचमा रूप 9-year-old raskin तो raskin आपका noun हो गया 9-year-old adjective है क्यों है, कैसे ही एक दिन समझा देंगे about आपका preposition है his positive है और handwriting आपका noun है तो आप देखेगा preposition, positive noun preposition, positive noun यानि एक तरह सी यह structure है नहीं सत्य हम घर से class ले रहे हैं बच्चा ठीक ना, हम घर से ही class लेते हैं everything is at home board, camera वो सब भी है घर पे but board से पढ़ाने के बचा भी laptop से ही चल रहा है class ठीक है, तो I hope यहाँ ते एक समझ में आया होगा तो अब meaning समझा देते हैं who wrote with an elegant hand और ऐसा नहीं कि सिर्फ जो writers होते हैं वो ही अच्छी handwriting में लिखते हैं most of our parents हाँ घर से class ले रहे हैं most of our parents हम में से अधिकतर लोगों के माता पिता and grandparents और दादा दादी नाना नानी had distinctive styles of their own की अपनी अलग style थे लिखने की I still have my father's last letter मेरे पास अभी भी मेरे पिताजी की आखरी चिठी है written to me जो उन्होंने मुझे लिखी थी when I was at boarding school over 60 years ago जब मैं boarding school में था आज से तकरीबन 60 साल पहले he used large beautifully formed letters तो बरे-बरे और सुन्दर अक्षोर का प्रयोग करते थे and his thoughts seemed to have the same flow and clarity as his handwriting और उनके जो विचार थे तो कई बर क्या होता है कि हमारी माली जे आवाज आपको मधुर लगे लेकिन हो सकता हमारे बोलने का या जो वाक के हम बोलते हैं वो थोरे उल्जे हुए हो यानि आपको अर्थ पता नहीं चलता हो लेकिन यहाँ पर कहा जा रहा है कि हमारे पिता जी कि जितनी साफसुत्री हैंड राइटिंग थी उनके thoughts भी उतने साफसुत्रे थे यानि वो उतने ही सपश्ट ढ़ंग से अपनी बात कह पाते थे thoughts का मिनिंग यहाँ पर है कहने का तरीका in his letters he advises 9-year-old Ruskin about his handwriting और उन्होंने अपनी चिठ्थी में उस समय 9 साल के थे Ruskin bond और उनको कहा है कि अपनी handwriting थोरी क्या है सुधार हो और यहाँ पर जो italic में दिया हुआ है यह पूरा text यह जो पूरा text है यह उनका लिखा हुआ है यानि उस letter का excerpt है e x c e r p t ठीक है यहाँ पर जो हमने term भवी बोला वो हमने use किया है excerpt e x c e r p t इसका मतलब होता है किसी written material से जो हम लोग उठा करके डालते हैं माली जी एक 10 line की चिठ्थी उसमें से 3 line उठाया तो उसे excerpt कहेंगे तो आपको लगता है 3 line की चिठ्थी होगी नहीं तो यहाँ पर जो है उस चिठ्थी का एक excerpt दिया गया एक छोटा सा उसमें से उधारन उठाया गया है मैं पहले भी तुम्हारी handwriting के बारे में अच्छा थैंक यू प्रिंस लिखना चाहता था रसकेन sometimes I get letters from you in very small writing कई बर मुझे तुम्हारे चिठ्थियां मिलती है बहुती छोटे अक्षरों में as if you wanted to squeeze everything into one sheet of paper जैसे कि तुम चाहते हो कि सारी बात एक पन्ने में ही क्या है डाल दी जाए it is not good for you or for your eyes ये ना तुम्हारे लिए अच्छा है ना ही तुम्हारी आँखों के लिए to get into the habit of writing so small कि तुम यहां आदर डालो कि छोटे अक्षरों के आदर डालो तो ना ये तुम्हारे लिए बढ़िया होगा ना तुम्हारे आँखों के लिए try and form a large style of handwriting कोशिश करो कि बरे अक्षरों में लिखना शुरू करो use more paper if necessary अगर ज़रूत परे तो जादे काज़ का प्रियोक करो I did my best मैंने अपना बहतर से बहतर करने की कोशिश की to follow his advice ताकि मैं उनकी सलह को follow कर सकूँ अभी क्या किया है कि हम एडिटोरियल में अब उतना पार्सिंग नहीं करते हैं उसके बावजोद भी एडिटोरियल थोड़ा क्या है लंबा खिच जा रहा है ऐसा इसलिए कि हैंना क्यूंकि अगर आप दोनों काम एक साथ करते हैं थोड़ा मिक्सप हो जाता है तो पार्सिंग यहां कर ले रहे हैं और अनलिसिस हम लोग एडिटोरियल में कर लेते हैं तो आई होब तुम लोग एडिटोरियल डेली फॉलो कर रहे हुँ इधर ठीक है तो मैंने अपना बेस्ट किया ताकि उनकी सलाह को follow कर सकूँ इस अब ग्लाइट तो रिपोर्ट आफ टर लाइफ टीम ऑफ पिनमैंशिप और में इहां बताने मुझे खुशी हो रही है कि जिन्दगी भर लिखने के बाद पिनमैंशिप का मतलब लिखने के बाद my handwriting is still readable अभी भी handwriting क्या है लिखने ही योग्य है sorry पढ़ने ही योग्य है मतलब इतने साल लिखने के बाप्जूद भी मेरी handwriting खराब नहीं हुई है तो यहाँ पर लेखक एक तरह से कह रहे है कुछ चीजें इस्तमाल से खराब होती है लेकिन कुछ चीजें इस्तमाल से बहतर होती है handwriting is just one of those things चलिए तो यह बहुत बड़ा paragraph है इसको अगर छोड़ेंगे तो फिर आप इतना parsing नहीं कर पाएंगे तो यह हम लेकिन यह बहुत ही बढ़िया paragraph है तो इसको हम parse करने के लिए दे देते हैं वर्ट से लेकर के मशीन तक ठीक है जादे लंबा नहीं दे रहा है इतना कर कर के रखेगा कल अगर आप इतना कर लीजेगा तो फिर आप अपना करने के बाद इस screenshot के है पांच बजे के बाद वह जो टेलिग्राम ग्रूप का लिखें इसमें डाल दीजेगा हम इसलिए आगे नहीं पढ़ा रहे हैं कि क्यों सेशन थोरा छोटा रखेंगे न तो आप इंट्रेस्टेट रहिएगा दूसरा यह परग्राफ पढ़के भी देखना है खुद से कि आप इसकी मीनिंग को वो खुद से दिआ निखाल पाते हैं नहीं निकाल पाते हैं ठीक नब अब वो न्यूस पेपर वी सबण कर लेते हैं पारसियं। चलियंग हम पहले से कुछ प्रिपियर कर कर करके रखते हैं ताकि आपका टाइम बर्बाद नहों सब रहते हैं चलिए अब देख लेते हैं निउस पेपर वाला जो हमारा है निउस पेपर कल किस ने कहा था शायद आरेमान ने कहा था कि अब उसको निउस पेपर में देकत नहीं होती है अचा प्रभाकर हम पढ़ा देंगे बच्चा छूट गया है ना पढ़ा देंगे चलिए देखा जाए गवर्वर्मेंट आपका सब्जेक्ट है यहाँ पर क्योंकि यह सिंग्लर है इसले भर्व का पांचमर रुपा आपने यूज किया है lockdown extension यहाँ पर compound noun है दो शब्द को एक साथ यूज किया गया है ठीक है तो यह compound noun हो गया दो शब्दों से या दो से अधिक शब्दों से मिलके बने noun को compound noun गहते हैं amid request amid आपका preposition है request आपका noun है from आपका preposition है और the आपका article है states आपका noun है अब meaning समझा देते हैं इसकी government mals यानि government विचार कर रहे m u double l mals इसको सभी लोग हम जो meaning बताते हैं न कभी जरूरत लगे तो note कर लिया करो ठीक है तो इसका मतलब होता है कि किसी चीज़ के बारे में plan करना किसी चीज़ के बारे में ध्यान से सोचना तो government plan कर रही है lockdown को extend करने का कि lockdown को थोरा बढ़ाया जाए amid request from the states क्योंकि राजियों से क्या है request आ रही है और रोध आ रहा है कि इस lockdown को extend किया जाए lockdown को थोरा लंबा किया जाए क्योंकि अगर पैसे की हानी होती है तो पैसे की हानी को किस तरह से recover किया जा सकता है लेकिन जानमाल की हानी को कभी भी recover नहीं किया सकता दीपमाला होगा ना बच्चा तुम सिर्फ एक ही topic पर हो noun ठीक है और adjective चली रहा था उसका pronoun बाकी है verb बाकी है preposition बाकी है tense बाकी है adverb बाकी है conjunction बाकी है बहुत कुछ बाकी ठीक है अभी तो आप लोगा सिर्फ डेमो खत्म हुआ था बट जो बता रहें करो class लेंगे अगर extension की बात होती है if the government decides to extend the lockdown तो फिर total class लेंगे जो चलती थी तो यहां पर आपने समझ लिया कि Amit का मतलब होता है के बीच request आ रहा है वह में का closest का class कल से करा दे रहें बच्च कल दो घंटा का class ले लेंगे दिन में दो टाइम ठीक है चलो तो हेडलाइन तो हम बता दे रहें न अभी जी आपको जहां दिखा थो रोज करते रहे प्रैक्टिस ठीक हो जाएगा ठीक है continuity, regularity यहीं दो चीज़ हैं जैसे आप दिखिए कि हमारे channel का तो आपको दिख रहा ह कि अगर हमें सफल होना है तो I have to be continuous हमें continued रहना है जारी रखना है इस काम को तो आप भी continuity में काम करोगे न तो निश्यत और पर इंप्रूफ होगा ठीक ना इसलिए एकदम चिंता मत करो आप regularly बस जुड़े रहे हैं अपने आप इंप्रूफ होगा ठीक है चली तो आगे हम एक एकैं हम बता देते हैं Many states have applied sorry appealed है sorry miss हो गया हम इसे तो मेनी आपका adjective है plural noun के लिए आता है Schutz आपको plural noun हो गया plural noun के साथ have लगाते है have आपका auxiliary verb है have के साथ यह थ्याँ की पहीतरि हो being for proposition preposition के बाद positive जो कि अभी आपने देखा और continuation हो गया आपका noun in the face of idiom होता है in the face of आपका क्या होता है idiom होता है इसकी meaning अभी हम बता देंगे rise हो गया आपका noun in हो गया आपका preposition covid-19 cases हो गया compound noun यानि एक सदिक शब्दों से मिल करके बना noun noun की जगा हमेशा दूसरा शब्द लिख दिया कर रहा है ठीक है अच्छा प्रभाकर common error का कोई content नहीं मिल रहा है हमको बढ़िया question का करा देते हैं करा देते हैं निशिंत रही हम कल कराएंगे ठीक है online बहुत सारे teachers हैं बूल करके मुकर जाते हैं हम नहीं मुकरेंगे हम कल करा देंगे तो करा देंगे तो कई सारे राजियों ने appeal की है for its continuation किसको जारी रखा जाए it pronoun है पीछे आ चुका है जो noun यानि lockdown उसके लिए है in the face of को देखते हुए in the face of एक idiया में जिसकी मीनिंग होती है को देखते हुए rise in covid-19 cases covid-19 यानि वहान coronavirus के बढ़ते हुए cases को देखते हुए अधिकतार राजिसरकारों ने appeal की है कि इससे continue किया जाए इससे मतलब lockdown को ठीक है चली अब ये news देख लेते हैं थोड़ा इसको increase कर देते हैं size थाकि थोड़ी visibility बहतर हो और आप अपना data बचाने के लिए 360P में देखे आपको साफ पता चलेगा क्योंकि हम content बहुत ही high quality में stream करते हैं तो आप 360P में भी देखेगा आपको पता चलेगा चली दा union government आपका compound down हो गया यहाँ पे बच्चा ठीक है on preposition है Tuesday आपको पता है यह preposition of time होता है on और इसका प्रियोग हम लोग करते हैं day या date के लिए तो यहाँ पे यह day है noun है day के लिए आ रहा है indicated तो यह आपका subject था union government भर्प का दूसरा रूप है क्योंकि यहाँ पे Tuesday है जो की बीता हुआ दिन है तो past का प्रियोग करेंगे इसमें कोई doubt नहीं है that यहाँ conjunction है की होगी meaning it was actively considering तो लेफ्ट में लिखते है it अब आगया the union government के लिए pronoun है subject का काम करेगा was auxiliary भर्प है actively considering तो considering आपको भर्प का चौथा रूप तो is was इन सब के साथ भर्प का चौथा रूप आता है और इसके लिए adverb आया है भर्प के चौथे रूप के लिए actively ठीक है थोड़ा मिटा देते हैं an extension an article हो गया आपका extension आपका क्या हो गया noun हो गया तो noun को जोड़ने के लिए आपने off का प्रियोग किया है तो 24 दिन का या 21 दिन का जो lockdown है यह आपका दूसरा noun हो गया compound noun की तरह इसको लेके चलिए in the face of harm को देखते हुए का विचार करते हुए that यहाँ पर relative pronoun है that conjunction नहीं है जो कि इस lockdown के लिए आ रहा है that began भर्प का दूसरा रूप on March preposition day या date के लिए था है and conjunction है is due to तो owing to और due to आप लोग पढ़े होंगे अधिकतर लोग पढ़े होंगे ठीक है तो वही वहला due to है owing to या due to जो आप use करते हैं वही due है यहाँ पर ठीक है due का प्रयोग हम लोग क्या है adjective noun adverbs सबके रूप में करते हैं तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं इसको जो use कर सकते हैं तीनों form में use कर सकते हैं ठीक है adjective के तौर पर भी use करते हैं adverb के तौर पर भी use करते हैं और noun के तौर पर भी use करते हैं यहाँ पर जो use किया है हमने adverb के रूप में use किया है और लेकिन अगर आप due to को use एक साथ करते हैं तो यह फिर preposition का काम करता है ठीक है? due to किसका काम करता है? preposition का काम करता है यानि phrase हो जाता है शब्दों के समूं को phrase कहते हैं और preposition का काम करता है तो due to end तो यह दोनों में फर्ग याद रखेगा तो due आप तीन तरह से use कर सकते हैं adjective के रूप में जिसमें जैसे due date यूज करते हैं तो हाँ वो adjective हो गया noun के रूप में use कर सकते हैं dues को due का ही plural क्या होता? dues वो नाउन हो गया और उसके लाब adverb के रूप में यूज कर सकते हैं तो तीसरा जो उसकी meaning होती है वो होती है adverb के रूप में लेकिन जो due to हम लोग use करते हैं आप owing to और due to यह दो form में यूज करते हैं और इन दोनों ही form में क्या होता है? यह कई सारे cases में गया है preposition का का काम करता है यह ध्यान रखिएगा ठीक है? तो यह कारण का भी काम करते है यह कारण भी बताता है तो इसको अलग से हम note करा दे रहे हैं इसको देखिएगा यह owing to और due to में दिक्कत आती है बच्चों को इसलिए इसको समझा दे रहे हैं कि दोनों में क्या फर्क है? तो आप use करते हैं owing to का प्रियोग करते हैं दोनों में क्या फर्क है? यह बता देते हैं तो इसकी जो meaning होती है दोनों की meaning एक meaning same होती है उसकी meaning होती है because of और वहां पर यहा क्या करेगा preposition का काम करेगा ठीक है? तो एक तो यहां ध्यान रखना है कि यहाँ preposition का काम करेगा जब आप इसको because of के sense में यूज़ करेंगे यसे आप बुलिएगा कि हम बीमार थे इसी कारण से हम नहीं आ पाए मतला अगर आप किसी को बोलते हैं कि हम बीमार थे इस कारण से हम नहीं आ पाए तो हम लिखेंगे I couldn't come due to my illness ठीक है? तो because of के sense में अगर यूज़ करते हैं तो दोनों की मीनिंग क्या होती है? सेम होती है अब यहां पर एक जो फर्क है वो हम बता देते हैं कि due to के साथ आप यूज़ कर सकते हैं बी भर्ब का ठीक है? यानि due to के साथ बी भर्ब आएगा यह हमेशा ध्यान दीज़ेगा कि owing to or due to की समानता है कि because of की मीनिंग में आती है और फर्क यह है कि आप due to के साथ क्या कर सकते हैं? बी भर्ब का प्रियोग कर सकते हैं लेकिन owing to के साथ आप बी भर्ब का प्रियोग नहीं कर सकते हैं ठीक है? यह ध्यान दीज़ेगा और कोई फर्क इसमें नहीं है due to और owing to में उसके लाब और कोई भी फर्क नहीं है ठीक है? तो एक example देते हैं जैसे लिखेंगे my absence was due to तो आप भी भर्ब के साथ क्या है? due to का प्रियोग कर सकते हैं ठीक है? इसका हमेशा द्यान दीज़ेगा यही एक फर्क है और यहां पर आप owing to का प्रियोग नहीं कर सकते हैं तो यही फर्क है यह owing to और due to में और आप क्या कर सकते हैं? इसके साथ क्योंकि आप because of की meaning देता है और off preposition तो इसके साथ आप noun का प्रियोग भी कर सकते हैं लेकिन एक मात्र फर्क है कि due to के साथ बी भर्ब का रूप आ सकता है owing to के साथ बी भर्ब का रूप नहीं आ सकता है यह जैमार हो वाजवेर हो कुछ भी हो यह हम कई दिनों से सोच रहे थे कि कभी अकर मौका मिला तो बताएंगे आज सामने आया तो हम यह सोचे कि समझा दे ठीक है यही एक फर्क है उसके अलावा कोई फर्क नहीं है चलिए तो अब पार्सिंग कर लेते हैं तो यहां पर due to end है तो due का प्रियोग कर लीजिए is about to end कह सकते हैं या is due to end तो यहां adverbial form है two plus b one है और इस भर्ब के लिए क्या adverbial का काम करेगा यहां पर आगे जाके meaning देख करके हमने देख लिया कि because of की meaning नहीं आ रही है अगर because of की meaning आती तो उसको preposition की तरह treat करते हैं तो यहां खत्म होने वाला था कब खत्म होने वाला था यहां बता रहे है प्रिपोजिशन का प्रियोग कर क्यों प्रिपोजिशन के साथ आप date यूज कर रहे हैं 14 अप्रिपोजिशन के रूप में यहां पर किया गया है कि conjunction का पहचान यही होता है कि conjunction दो clauses को जोड़ता है और कल बताये थे clause की पहचान क्या होती है कि उसमें एक subject और finite verb होना चाहिए तो many states आपका क्या हो गया subject हो गया many आपका adjective states plural noun have हो गया auxiliary भर्प और appealed हो गया भर्प का तीसरा रूप और openly हो गया आपका adverb तो यहां पर यह clause हो गया due to network problem so I didn't get it हां सत्यम बिल्कुल देखता है बच्चा इसके लिए एक functionality होती है उसको कहते है DVR functionality हम उसको on करके रखते हैं आप 12 गंटे तक यह video live mode में देखेगी आप 12 गंटे का तो offline भी देखेगे ठीक है तो किसी का भी अगर network का issue रहा हो तो कोई दिक्कत नहीं बाकी लोगों को दिक्कत नहीं था रेखा को दिक्कत हुआ और सत्यम को हुआ तो आप आराम से पीछे देखेगा देख जाएगा ठीक है हमारे यहां से network issue नहीं था क्योंकि हम सामने अपने television पे इसको live देख रहे है तो आप इसको पीछे से देख लेजाएगा तो यहां पर as आपका conjunction है क्योंकि conjunction clause को जोड़ता है clause के पहचान होती है कि there should be a subject and there should be at least a finite verb तो यहां पर finite verb है आपका appeal, appeal verb के लिए openly adverb आया है और auxiliary verb have आया है और subject हमारा many states चलिए appeal for something होता है तो appeal for something तो एक तरह से कह सकते है आप phrasal verb है something यानि noun आना चाहिए तो continuation हमारा noun है जिसके लिए positive adjective है आपका its आप में से comment करके बताना तो कितना बच्चा को आप दिख जाता है कि चलो यह positive है यह है यह है क्योंकि आप तो दिखना चाहिए हमको लगता है इ as फिर conjunction है तो subject चाहिए बच्चा तो देखिए का number of covid-19 cases आपका subject हो गया continue to rise b1 ठीक है और यह infinitive है 2 plus b1 और क्योंकि number of covid-19 cases plural है धेर सारे covid-19 cases है तो क्योंकि अगर वो plural है तो आप continue यानि b1 का प्रयोग करेंगे तो I hope इतना समझ में आया होगा और नहीं आया होगा तो कल फिर पार्सिंग करेंगे कल फिर दिखेगा अब meaning समझा देते हैं केन सरकार ने मंगलवार को यह संकेत दिया that it was actively considering कि यह लगातार विचार कर रही है an extension of the 21-day nationwide lockdown कि यह जो राष्ट वियापी 21 दिन का lockdown था इसको extend करने का बढ़ाने का जो यह जो lockdown था वह शुरू हुआ था मार्च 25 को and is due to end on April 14 और जो 14 अप्रील को खत्म होने वाला है ऐसा यह इसलिए कर रहे है क्योंकि यहाँ पर as जो conjunction है वह because की meaning में आ रहा है आप देख लिजएगा as conjunction के एक meaning होती because क्योंकि पीछे भी कई बर बताए होंगे हम क्योंकि कई states ने खुले आम अपील की है कि इससे बढ़ाया जाए क्योंकि number of covid-19 cases अभी भी rise पहें अभी भी increase हो रहे हैं तो सबको एक request तो जरूर करेंगे कि पीछे का सारा reading session क्या करोगे पकड़ लोगे ठीक है और जिनको भी problem होती है वो अदम continuity में घर से task करके रखोगे न तो दिक्कत कम होगी और थोड़ा वो तभी आप dictionary का use कर सकते हैं ठीक है you are allowed to use the dictionary तो आई होप जितना समय दी होगे समय का आपको सद्वियोग हुआ होगा आप में से बहुत साथ लोग हमें good night बोलते हैं लेकिन हम reply नहीं कर पाते हैं तो आज हम पहले आपको good night बोल देते हैं ठीक है चली जिनको भी थोड़ा problem होता है वो regular देखते रहो और कल से तो screenshot भेजना ताकि आप compare कर सकें ठीक है और हमें भी लगेए कि इसी डर से आप लोग task कर रहे हैं तो आज सबको good night आज के लिए और कल motivation प्लस extra classes के साथ मिलते है ठीक है और हमने नॉर्मली continuity बढ़ती है सिर्क दो दिन जो हमारी तबियत खराब रही थी उसे में हमने आपको दोखा दिया तो आई हो पैसा नहीं होगा चली तो पवन भूमिका अभीजीत रंजन सत्यम सबको good night और कल मिलते हैं ठीक है कल early morning में तैयर है ना 10 बजे के करीब अधिटोरियल कल करा देंगे ठीक है चली good night सभी बच्छोगा